Subscribe my channel FinanceGuruSMH and tap the bell icon for upcoming videos.
Hi friends, this is Syed Mohammed Hassan and welcome you all in my new video. तो फ्रेंड्स, मैंने आपसे income tax return part 1 में बात की थी कि लोगों के अंदर बहुत सारे मिथ्स पाए जाते हैं income tax return को लेकर के, लेकिन मैंने वो आपको बहुत सारे मिथ्स बता दिए। वो 10 मिथ्स थे जो मुझे ऐसे नॉर्मली सुनने को मिलते हैं और बाकी देखने को मिलते हैं। तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कि उन मिथ्स के आखिर एक्चुअल में आंसर क्या होने चाहिए जो लोगों के डाउट को रिजॉल्व करे और मिसकंसेप्शन को खत्म करे मार्केट से। तो आइए उस मिथ्स को खत्म करते हुए और कुछ कॉन्सेप्ट्स को जानते हुए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हम कुछ कॉन्सेप्ट्स को देख लेते हैं। सबसे पहले आता है हमारे पास फाइनेंशियल ईयर। फाइनेंशियल ईयर का मतलब होता है जिस साल में हम इनकम को रिसीव कर रहे हैं या फिर इनकम को एक्रूअराइज कर रहे हैं, हमारे अकाउंट में आ रही है इनकम, वो साल कहलाता है फाइनेंशियल ईयर। लेकिन ये शुरू कब से होता है? देखो, कैलेंडर ईयर का मतलब होता है 1 जनवरी से 31 दिसंबर, लेकिन फाइनेंशियल ईयर का मतलब होता है 1 अप्रैल से 31 मार्च। लेकिन हम कैसे कैलकुलेट करेंगे? सपोज करो अभी जो ड्यू डेट आ रही है इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करने की वो 31 जुलाई 2022, मतलब 31 जुलाई 2022 है। तो उसके लिए हम फाइनेंशियल ईयर कौन सा लेंगे? हम फाइनेंशियल ईयर लेंगे 1 अप्रैल 2021 टू 31 मार्च 2022, मतलब 1/4/2021 से 31 मार्च 2022 वाला जो पीरियड होगा ये हमारा फाइनेंशियल ईयर होगा। और असेसमेंट ईयर का मतलब होता है फाइनेंशियल ईयर के बाद वाला पीरियड, और असेसमेंट ईयर के अंदर ही हम इनकम टैक्स को कैलकुलेट करते हैं, असेस करते हैं और उसी टाइम पे हम फाइल भी कर देते हैं। तो यहाँ पे हो गया हमारा फाइनेंशियल ईयर। इसके बाद वाला पीरियड मतलब 1 अप्रैल 2022 से लेके और 31 मार्च 2023 तक, ये हो जाएगा assessment year for the financial year of 21-22। तो ये आपको जरूर ध्यान रखना होगा। और तीसरी बात, असेसी का मतलब क्या होता है? असेसी का मतलब जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं। इनकम टैक्स की तरफ से आपको कोई नोटिस आता है, असेसी लिखा हुआ आता है कि ये असेसी के लिए है। असेसी मतलब जैसे आप और मैं, कंपनी, कोई भी पर्सन जो है वो असेसी होता है। और पर्सन के अंदर आता है individual, HUF, AOP, BOI, artificial juridical person, company, firm, LLP, ये सब पर्सन में काउंट होते हैं, ये जरूर ध्यान रखना। और ये सारे के सारे लोग इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के लिए असेसी में काउंट होते हैं। तो असेसी का मतलब जिसके रिगार्डिंग हम बात कर रहे हैं, आप, मैं या फिर हम में से कोई भी। तो चलिए एक एक मिथ करके इस चीज़ को खत्म करते हैं। और पहला मिथ यहाँ पे था लोगों का कि लोग बहुत से बोल देते हैं कि यार मेरे बिजनेस में तो प्रॉफिट ही नहीं है, मेरे बिजनेस तो लॉस इन कर रहा है, तो आखिर मैं इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करके करूंगा क्या? फ्रेंड्स, मैं बताऊं आपके दिमाग में ऐसा क्यों चलता है, क्योंकि आपके दिमाग में वो 2.5 लाख रुपए वाली लिमिट का जो मैक्सिमम एग्जेम्पशन लिमिट होती है ना, वो चलता रहता है कि 2.5 लाख की लिमिट तो है ही ना, अगर प्रॉफिट होगा तो 2.5 लाख तक तो चलेगा ही, बाकी लॉस है तो लॉस में तो फाइल नहीं करना चाहिए। लेकिन यहाँ पे एक्चुअल में होता यह है, देखिए मैं आपको बताऊं, अगर आप कंपनी, LLP या फिर पार्टनरशिप फर्म है तो आपको इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करना मैंडेटरी है। और अगर आप सोल प्रोप्राइटरशिप में हैं तो आपको 5 हेड्स की जो इनकम होती है उन्हें कैलकुलेट करना होगा, इनका समअप करना होगा और सम करने के बाद लेकिन डिडक्शंस अवेल करने से पहले, जो चैप्टर 6 की डिडक्शन होती है उनको अवेल करने से पहले देखना होगा कि वो जो इनकम आ रही है क्या वो more than basic exemption limit है, क्या वो 2.5 लाख से ज़्यादा की इनकम आ रही है। अगर हाँ तो आपको इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करना मैंडेटरी, और अगर नहीं, आपकी मर्जी के ऊपर आप चाहे तो रिटर्न फाइल कर भी सकते हैं और नहीं, लेकिन यहाँ पे आपको बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट लेनी पड़ेगी। तो आखिर सोल प्रोप्राइटरशिप के केस में यहाँ पे आखिर वो 5 हेड्स कौन कौन से होंगे? सबसे पहले तो आपका बिजनेस का इनकम, दूसरा आपका सैलरी इनकम, अगर आप कहीं पे पार्ट टाइम जॉब कर रहे होंगे तो सैलरी इनकम भी हो सकती है। तीसरा हाउस प्रॉपर्टी की इनकम, मतलब आप रेंटल इनकम कमा रहे होंगे। चौथा यहाँ पे कैपिटल गेन, मतलब आपने कोई प्रॉपर्टी जो लॉन्ग टर्म थी या शॉर्ट टर्म थी उसको बेचा, उससे आपको कैपिटल गेन हुआ, शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म वाला। या फिर एनी अदर सोर्स की income, commission income, dividend income, interest income, कोई भी इनकम आपको हो सकती है। इन सबका टोटल कीजिए, 2.5 लाख से ज़्यादा रहा है तो रिटर्न फाइल कर दीजिए because mandatory है। नहीं आ रहा तो आपकी डिस्क्रिप्शन पे है, आप चाहें तो फाइल कर सकते हैं, नहीं तो नहीं कर सकते, लेकिन सिर्फ सोल प्रोप्राइटरशिप के केस में। बाकी इसके अलावा अगर कंपनी LLP या पार्टनरशिप फर्म है और आप बिजनेस कर रहे हैं तो आपको इस केस में mandatory income tax return file करना होगा, चाहे आप प्रॉफिट कमा रहे हो या फिर आप लॉस कमा रहे हो। अब बात करते हैं सेकंड मिथ। दूसरा मिथ लोगों के अंदर ये होता है कि हमने CA से रिटर्न फाइल कराई है या फिर अपने लॉयर से रिटर्न फाइल कराई है तो जो मेरा रिफंड आ रहा है ना, जो उसमें डिले हो रहा है, वो सारी जिम्मेदारी इन्हीं लोग की है। बट ऐसा नहीं होता। जब भी आप कोई भी TDS जमा करते हो या फिर आपको एडवांस टैक्स जमा करते हो या फिर आपके पैन पे TCS जमा होता है, उस केस में वो सारा इनकम टैक्स डिपार्टमेंट पे जमा होता है। जब भी आप रिटर्न फाइल करते हो तो वो डिक्लेरेशन इनकम टैक्स की वेबसाइट पे ही जाती है। तो यहाँ पे जो CA है या फिर जो आपका लॉयर है वो आपको सिर्फ एक असिस्टेंस प्रोवाइड कर रहा है रिटर्न फाइल करने में, उसकी कोई जिम्मेदारी नहीं है कि आपका रिफंड जो है वो डिले क्यों हो रहा है या फिर डिले होने के लिए वो इतना टाइम क्यों नहीं, एफर्ट क्यों नहीं ले रहा है कि वो जल्दी से उसको रिफंड करा दे, ऐसा वो कुछ नहीं कर सकता। और एक चीज़ मैं आपको एक बेहतरीन वाला पॉइंट बता देता हूँ, अगर सपोज कीजिए कि आपका रिफंड डिले हो भी जाता है तो यहाँ पे कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि बहुत से लोगों का रिफंड थोड़ा बहुत डिले होता ही है। और जब आपका इनकम टैक्स का जो रिटर्न है वो प्रोसेस्ड हो जाता है, आपके पास एक मैसेज आता होगा your ITR has been processed, तो प्रोसेस होने के कुछ दिनों के अंदर अंदर आपके पास रिफंड आ जाता है। अब एक मुद्दे के बाद सुनिए जो मैं आपको बेस्ट पॉइंट बताने जा रहा हूं। Section 244 capital A of the income tax act के अकॉर्डिंग अगर आपने किसी भी तरह का TDS या फिर एडवांस टैक्स या फिर TCS जो जमा हुआ है आपके बिहाफ पे, आपके पैन नंबर पे, और आपकी एक्चुअल में टैक्स लायबिलिटी कम आ रही है, तो वो जो एक्सेस अमाउंट है वो आपको रिफंड कर दिया जाएगा। और अगर डिले होता है किसी भी तरह का from 1 April of the assessment year till the date of actual amount of refund to your account, इस ड्यूरेशन का आपको 0.5% पर मंथ और पार्ट ऑफ the month के हिसाब से इंटरेस्ट भी मिलता है। अगर इसको हम कॉमन वे में देखें तो ये 6% पर एनम के हिसाब से इंटरेस्ट रेट हो जाता है, जो कि काफ़ी सही चीज़ है। तो ये आपको ध्यान रखना होगा। और यहाँ पे आपको दो बातों को जरूर ध्यान रखना होगा। जब भी आपको रिफंड आएगा तो वो रिफंड दो तरीके से आता है। पहला एक ये तो बड़ा सेम है कि 0.5% पर मंथ और पार्ट ऑफ the month, ये दोनों केस में अवेल होता है। पहला केस ये है कि बिफोर the due date, अगर बिफोर ड्यू डेट अगर आप फाइल करते हैं तो जो कैलकुलेशन होगी इंटरेस्ट की वो कैलकुलेट होगी from 1 April of the assessment year till the date of actual amount refunded to your account, इस ड्यूरेशन के बीच का इंटरेस्ट मिलेगा। लेकिन अगर बात करो आपने ड्यू डेट के बाद में रिटर्न फाइल की, तो जो date of actual filing of the return से लेके और डेट ऑफ अमाउंट जो आपके अकाउंट में रिफंड हो जाता है, तो इस ड्यूरेशन के बीच का आपको 0.5% पर मंथ और पार्ट ऑफ the month का रिफंड होगा। तो कोशिश कीजिए हमेशा ड्यू डेट से पहले फाइल कीजिए, सो that आपको ज़्यादा ड्यूरेशन का इंटरेस्ट आपको मिल सके। अब बात करते हैं इसके दूसरे मिथ की। बहुत से लोग का ऐसा कहना होता है कि यार मैं तो दिल्ली में रहता हूँ या मैं गाजियाबाद में रहता हूँ या फिर मैं हापुड़ में रहता हूँ, मैं नोएडा में रहता हूँ, और मैं इस वक्त जम्मू में चला गया हूं कुछ काम से या फिर मैं रहने के लिए या घूमने के लिए, मैं कैसे रिटर्न फाइल कर सकता हूं और 31 जुलाई लास्ट डेट है और मैं तो उसके बाद ही वहां से आऊंगा। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, क्योंकि आपको रिटर्न फाइल करना होता है इनकम टैक्स की वेबसाइट पर, और वेबसाइट कहीं से भी एक्सेसिबल है क्योंकि वो इंटरनेट पर भी बेस्ड है। जैसे आप अपने Facebook और अपने Linked In account को लॉग इन करते हैं, इन the same way आपको इनकम टैक्स की वेबसाइट पर भी जाकर लॉग इन करना होगा और इसके लिए सिर्फ आपको इंटरनेट चाहिए और बाकी कुछ भी नहीं चाहिए। तो यहाँ पे जब भी आपको रिटर्न फाइल करना हो आप कहीं से भी रिटर्न फाइल कर सकते हैं, चाहे आप जम्मू में हो या आप लद्दाख में हो। और ड्यू डेट से पहले पहले कोशिश कीजिए रिटर्न फाइल करने की। तो ये बात बिल्कुल सही नहीं है कि मैं दिल्ली में हूँ तो दिल्ली से ही रिटर्न फाइल करूँगा। मैं आपको एक चीज़ बता दूं, जब भी आप रिटर्न फाइल करते हैं ऑनलाइन, उस केस में जिस भी जगह से आपका रिटर्न फाइल हो रहा है वहां का आईपी एड्रेस आपके इनकम टैक्स के फॉर्म में मेंशन हो जाता है कि this IP address से इस लोकेशन पे फाइल किया गया है। तो ये कभी घबराइए मत कि कहाँ से फाइल कर पाऊंगा या फिर नहीं कर सकता क्योंकि मैं तो दिल्ली में रहता हूँ और मैं इस वक्त जम्मू में हूँ, मैं लद्दाख में हूँ। तो ये चीज़ बिल्कुल सही नहीं है क्योंकि वो ऑनलाइन फाइल होना है तो आप कहीं से भी उसे फाइल कर सकते हैं। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट मिथ के आगे। बहुत से लोग का ऐसा कहना होता है कि क्योंकि इनकम टैक्स की जो रिटर्न फाइल होती है वो ऑनलाइन सर्वर पे होती है, तो कहीं ऐसा तो नहीं है कि मेरा डेटा लीक हो जाएगा, डेटा ब्रीच हो जाएगा। आजकल बहुत से डेटा लीक हो रहे हैं। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, जो आपका इनकम टैक्स की वेबसाइट है वहां पे सिर्फ आप इकलौते ऐसे बंदे नहीं जिनकी रिटर्न फाइल हो रही है, ऐसे हजारों लाखों करोड़ों लोग हैं जो वहां पे रिटर्न फाइल करते हैं हर साल। और ये एक सिक्योर्ड सर्वर है और ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंडर में आता है, इसमें घबराने की कोई जरूरत नहीं है। ये एक सिक्योर्ड सर्वर है, आप वहाँ पे जाइए, बेफिक्र होकर रिटर्न फाइल कीजिए और उस रिटर्न फाइल करने के साथ साथ अपने आप को भी सेटिस्फाई कीजिए दैट ये एक सिक्योर्ड सर्वर है, मेरा कहीं डेटा ब्रीच नहीं होने वाला, और एक आपने कंप्लायंस को भी पूरा कर दिया जो कि आपके लिए बेनिफिशियल है। तो बढ़ते हैं अब नेक्स्ट मिथ के ऊपर। इनकम टैक्स की रिटर्न की मैंडेटरी वाली फील्ड होती है कि आखिर कौन सा ऐसा क्राइटेरिया है जिसके बाद में मैंडेटरी मुझे रिटर्न फाइल करना ही होगा। तो देखिए, पहले तो सबसे पहले बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट है जो कि 2.5 लाख, 3 लाख या 5 लाख वाली होती है।
अगर आपकी एज 60 साल तक की है तो आपके लिए मैक्सिमम बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट हो जाएगा 2.5 लाख रुपए। अगर आपकी 60 साल से ज़्यादा है लेकिन 80 साल तक की है तो आपकी एक बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट हो जाएगी 3 लाख रुपए, जो कि सीनियर सिटीज़न में कवर होते हैं। और जिनकी एज 80 साल से भी ज़्यादा है, जो कि वेरी सीनियर सिटीज़न में कवर होते हैं, उनकी बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट हो जाएगी यहाँ पे 5 लाख रुपये। मतलब 5 लाख रुपये तक उनको कोई भी टैक्स देने की ज़रूरत नहीं है और यहाँ तक कि income tax return फाइल करने की भी ज़रूरत नहीं है।
अगर मैं बात करता हूं कि क्या मैंडेटरी रिक्वायरमेंट्स हैं जहां पे आपको रिटर्न फाइल करना ही पड़ेगा, चाहे बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट से कम ही क्यों ना हो आपकी इनकम, तो आइए उन सारी बातों को सबसे पहले देख लेते हैं। सबसे पहली बात तो ये कि अगर आप कहीं फॉरेन टूर पे जा रहे हैं और आपने वहां पे एक्सपेंडिचर कर दिया मोर देन और equal to 2 lakh rupees during the financial year, तो आपको रिटर्न फाइल करना मैंडेटरी हो जाएगा। दूसरी बात यह है, अगर आपने ड्यूरिंग the financial year 1 lakh रुपए से ज़्यादा का इलेक्ट्रिसिटी बिल होता है वो पे कर दिया, तो उस केस में भी आपको रिटर्न फाइल करना मैंडेटरी हो जाएगा। और एक और तीसरी कंडीशन है कि अगर आपने अपने करंट अकाउंट में मोर देन और इक्वल टू 1 करोड़ रुपीस जमा करा दिया during the financial year, deposit करा दिया, तो उस केस में भी आपको income tax return फाइल करना मैंडेटरी हो जाएगा। और एक और कंडीशन उसमें ये कहता है कि अगर आपके पैन पे TDS या TCS जमा हो गया ड्यूरिंग the financial year, कितना 25,000 रुपीज़ और मोर, तो उस केस में आपको रिटर्न फाइल करना मैंडेटरी हो जाएगा। ये नॉर्मल केस में 25,000 है और अगर सीनियर सिटीजन है तो वहाँ पे आ जाएगा 50,000 रुपीज़। तो ये चार कंडीशन आप ज़रूर ध्यान रखना। अगर ये चार कंडीशन में से कोई भी फॉल करती है आपके फाइनेंशियल ईयर में तो उस फाइनेंशियल ईयर का आपको मैंडेटरीली रिटर्न फाइल करना ही पड़ेगा। तो अब बढ़ते हैं नेक्स्ट मिथ के ऊपर।
अगर किसी भी साल में आपकी इनकम जो है वो बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट से ज़्यादा चली जाती है, मतलब 2.5 लाख से ज़्यादा चली जाती है, तो उस केस में आपकी जिम्मेदारी है कि आप रिटर्न फाइल कीजिए। लेकिन अगर आप मान लीजिए रिटर्न फाइल नहीं करते हैं तो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को आपकी सारी इन्फॉर्मेशन पहुंच जाती है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को आपकी सारी इन्फॉर्मेशन पहुंच जाती है फ्रॉम थर्ड पार्टीज़। ध्यान रखना, फ्रॉम थर्ड पार्टीज़। और वो कैसे पहुंचती है, कहाँ पहुंचती है, क्या आपके पास किस किस डिपार्टमेंट के थ्रू इन्फॉर्मेशन पहुंचती है, वो बताऊंगा अभी मैं। लेकिन ये बात ज़रूर ध्यान रखिएगा कि अगर आप रिटर्न फाइल नहीं करते हैं किसी भी साल के और उस साल की आपकी इनकम जो बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट है 2.5 लाख रुपये, अगर उससे ज़्यादा चली जाती है तो उस केस में इनकम टैक्स आपको नोटिस भेज सकता है और नोटिस सर्व करने के साथ साथ वो ये कह सकता है कि आपने रिटर्न क्यों नहीं फाइल किया, आपकी इनकम तो बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट से ज़्यादा है और आपको उसका रीज़न देना पड़ सकता है। और अगर मान लीजिए कि सिर्फ इनकम ज़्यादा नहीं है, आपके ऊपर टैक्स लाइबिलिटी भी बन रही है, तो इन that case आपके ऊपर पेनल्टी भी चार्ज हो सकती है और प्रोसीडिंग्स भी आगे फर्दर हो सकती हैं। तो ये चीज़ ज़रूर ध्यान रखिएगा। ऐसा मत सोचिएगा कि अगर आपने रिटर्न फाइल नहीं किया है तो डिपार्टमेंट को आपकी इनकम के बारे में पता ही नहीं चलेगा। उनको आपकी सारी इन्फॉर्मेशन के बारे में पता होता है। जहाँ पर भी किसी भी ट्रांजैक्शन में ड्यूरिंग the financial year आपका पैन कार्ड लिंक है, मतलब कोई भी आपने ऐसी ट्रांजैक्शन की जहाँ पे अपना अपना पैन कार्ड दे दिया, तो वहाँ की सारी इन्फॉर्मेशन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास में चली जाती है। अब मैं बताऊँ वो कहाँ कहाँ पे कौन कौन से ट्रांजैक्शन होते हैं। अगर आपने कोई भी ट्रांजैक्शन किया बैंक में, NBFC में, निधि company, post master general, trustee of mutual fund या फिर लिस्टेड कंपनी के साथ में भी। लिस्टेड कंपनी के साथ में तब होता है जब लिस्टेड कंपनी आपको बाय बैक करके जो पैसे देती है, शेयर्स बाय बैक करके जो पैसे देती है। और फेमा 1999 एक्ट जो होता है, तो उसमें क्या होता है, अगर आप कोई भी फॉरेन एक्सचेंज ट्रांजैक्शन कर रहे हैं, सो फॉरेन एक्सचेंज ट्रांजैक्शन की भी इन्फॉर्मेशन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास में चली जाती है। और साथ में अगर आप कोई भी प्रॉपर्टी की रजिस्ट्री करा रहे हैं तो वो भी इन्फॉर्मेशन उनके पास चली जाती है। तो कभी भी ऐसा मत सोचिएगा कि अगर रिटर्न फाइल नहीं करूँगा तो इन्फॉर्मेशन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास में नहीं जाएगी। और जो लोग भी first time income tax return file कर रहे हैं, मैं उनसे कहना चाहूँगा कि फ्रेंड्स, अगर आप इस साल की रिटर्न फाइल कर रहे हैं तो आप बिल्कुल इस चीज़ से बेफिक्र रहिए कि क्या मेरी पिछले साल की इनकम पे इनकम टैक्स रिटर्न नोटिस देगा कि नहीं देगा। देखिए, आप पहले इस साल का तो रिटर्न फाइल कर लीजिए, पिछले साल का तो वही बात आ जाती है पिछले साल के लिए कि अगर आपकी बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट से ज़्यादा है और आपने रिटर्न फाइल नहीं किया है तो नोटिस आ सकता है। लेकिन अगर नहीं आया तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आपको इस बात का ज़रूर ध्यान रखना होगा, जब आँख खुली तभी सवेरा। आज अपनी रिटर्न फाइल करना शुरू कीजिए और आज के बाद से हमेशा कंटिन्यू करते रहिए, क्योंकि आप एक कंप्लायंस को ही पूरा कर रहे हैं जो आप ही के लिए बेनिफिशियल है। अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट मिथ की तरफ। फ्रेंड्स, बहुत से लोगों को तो ड्यू डेट्स ही नहीं पता होता इनकम टैक्स के रिटर्न का, तो कोई दिक्कत नहीं है, मैं आपको बताने जा रहा हूँ। देखिए, अगर कोई भी नॉन ऑडिट वाला केस है, ऐसा केस जहाँ पे ऑडिट की ज़रूरत नहीं है, सो इन that case जो ड्यू डेट होती है वो होती है 31 July of assessment year. कोई भी ऑडिट वाला केस होगा तो उसमें ड्यू डेट होगी 31 October of the assessment year. और कोई भी ऐसा केस जहां पे ट्रांसफर प्राइसिंग इन्वॉल्व हो जाता है तो वहां पे हो जाता है 30 November of the assessment year. तो इन तीन ड्यू डेट्स को आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। नॉर्मली 31 जुलाई में ज़्यादा लोग फॉल करते हैं because salaried person ज़्यादा होते हैं, तो उन लोगों के लिए आप बड़ा क्लियर कट आंसर है 31 July of the assessment year. और मैं आपको एक चीज़ और बता दूं, कभी भी इस चीज़ को मत सोचिए कि 31 मार्च जो होती है वो लास्ट डेट होती है, because 31 March financial year का लास्ट डेट होता है।
अगर मान लीजिए कि आपने ड्यू डेट के अंदर अंदर रिटर्न फाइल नहीं किया तो आप रिटर्न फाइल कर सकते हैं up to the maximum of 31 December of the assessment year, लेकिन वहाँ पे आपको लेट फीस चार्ज होगी 1000 रुपीज़ या फिर 5000 रुपीज़। अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट मिथ की तरफ। बहुत से लोगों को ये लगता है कि पैन कार्ड देना बहुत ज़रूरी है income tax return file करने के लिए। तो मैं आपको बता दूं, कोई भी पर्सन अगर first time income tax return file करा रहा है, और पर्सन में कौन कौन आता है, individual, HUF, AOP, BOI, artificial juridical person, company, LLP firm, इन सबको फर्स्ट टाइम अगर रजिस्ट्रेशन दे रहे हैं तो पहली बार में जब रजिस्ट्रेशन होता है ना इनकम टैक्स वेबसाइट पर तो पैन कार्ड कंपलसरी है। अब बात करते हैं सब्सिक्वेंट ईयर्स में क्या होगा। अगर उसके बाद सब्सिक्वेंट ईयर्स में अगर आप रिटर्न फाइल करते हैं, सो इन that case अगर आप सैलरीड पर्सन है, सीनियर सिटीजन है, सेल्फ एम्प्लॉयड या फिर NRI हैं, तो आप पैन कार्ड के अलावा आधार कार्ड के थ्रू भी इनकम टैक्स के रिटर्न फाइल कर सकते हैं। लेकिन इन चार लोगों के अलावा अगर कोई भी बंदा है तो उसे पैन कार्ड देना हर साल ही मैंडेटरी होगा, मतलब पैन कार्ड के थ्रू ही वो लॉगिन कर सकता है। लेकिन ये जो चार लोग हैं, salaried person, senior citizen, self employed और NRI, ये अपने आधार कार्ड के थ्रू भी इनकम टैक्स की वेबसाइट पर लॉगिन करके और रिटर्न फाइल कर सकते हैं, तो कोई दिक्कत वाली बात ऐसी नहीं है। अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट मिथ की तरफ। बहुत से लोग का ऐसा कहना होता है कि यार मैं क्यों रिटर्न फाइल करूँ, मेरे एम्प्लॉयर ने तो रिटर्न फाइल कर दिया ना। अब मैं बताता हूँ आप लोगों के अंदर ये चीज़ क्यों आती है। देखिए, जब भी आपका एम्प्लॉयर TDS के रिटर्न फाइल करता है तो उन्हें एक फॉर्म 16 मिलता है, जिसके अंदर किसी भी एम्प्लॉय की, मतलब जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं उन सबकी इंडिविजुअली अलग अलग इनकम की डिटेल होती है और साथ में पूरी डिडक्शन और पूरी कैलकुलेशन होती है। अब कंप्यूटेशन ऑफ इनकम आपको देख के ऐसा लगता है कि यार ये तो पूरा सही इन्होंने भर के दिया हुआ है, इसका मतलब कि इन्होंने मेरे रिटर्न फाइल कर दी, लेकिन वो सिर्फ उन्होंने TDS file किया होता है और TDS की ही रिटर्न फाइल की होती है। और साथ में लास्ट में किसी भी सैलरीड पर्सन के केस में लास्ट में क्या होता है ना, आपको सैलरी की डिटेल भी फाइल करनी होती है जो भी एम्प्लॉयर होते हैं। तो एम्प्लॉयज़ को ऐसा लगता है कि उन्होंने मेरी सैलरी की डिटेल डाल के दे दी है फॉर्म 16 में, इसका मतलब उन्होंने मेरे बिहाफ पे रिटर्न फाइल कर दिया, जबकि ऐसा नहीं होता। वो सिर्फ एक TDS की रिटर्न होती है। TDS के रिटर्न के बाद में आपको जब फॉर्म 16 मिलता है, आप फॉर्म 16 को लीजिए और अपने CA के पास जाइए, उनसे रिटर्न फाइल कराइए। इस मिथ में मत बैठ जाइए कि आपकी रिटर्न फाइल ऑलरेडी हो चुकी है। इनकम टैक्स की रिटर्न अलग होती है, TDS की रिटर्न अलग होती है, दोनों अलग अलग चीज़ों को एक साथ मिक्स मत कीजिए और आप कंप्लायंस को पूरा कीजिए, रिटर्न फाइल कीजिए टाइम से पहले पहले। और क्योंकि रिटर्न फाइल करने में आपको बहुत से फ़ायदे होते हैं, बैंक्स में जाएगा लोन लेने के लिए तो आपको सबसे पहले वो इनकम टैक्स के रिटर्न ही मांगते हैं। और साथ में अगर आप अपना वीज़ा भी इशू कराते हैं किसी कंट्री में जाने के लिए तो वीज़ा के टाइम पे भी वो आपकी इनकम टैक्स रिटर्न मांगते हैं। और अब तो बहुत जगह पे अपना अगर आप डीमैट अकाउंट खुलवाएंगे तो भी इनकम टैक्स रिटर्न मांगी जाती है। तो इनकम टैक्स रिटर्न बहुत ज़्यादा ही यूज़ मानी जाती है किसी भी बंदे की क्रेडिबिलिटी जानने के लिए। फ्रेंड्स, आपको बताना ये वीडियो कैसी लगी, और अगर इसमें आपको थोड़ी बहुत भी इन्फॉर्मेशन हासिल हुई हो जो आपके लिए नई हो या आपको ऐसा लगता है कि इन्फॉर्मेशन बहुत ज़रूरी थी, तो प्लीज़ अपने फ्रेंड सर्कल में भी इसको सर्कुलेट कीजिए और उन सबको बताइए कि जो भी मिथ है उन सब चीज़ को दिमाग से निकाल दें और सही इन्फॉर्मेशन को अपने दिमाग में डालें, सो that वो हर चीज़ को कंप्लाई करें और नॉन कंप्लायंस से बचते रहें। Because non compliance होने में पेनल्टी चार्ज हो जाती है और नोटिस आने लगते हैं, तो वो चीज़ थोड़ी खतरनाक है। उससे बेहतर ये है कि आप शुरुआत में ही जाइए। और एक चीज़ और बता दूँ, अगर आपके पास में इनकम टैक्स की तरफ से कभी भी किसी भी तरह का नोटिस आता है तो उस चीज़ को लीनिएंटली मत लीजिएगा, तुरंत अपने CA के पास जाइएगा या फिर आसपास में कोई भी CA है तो उनके पास इस नोटिस को लेकर ज़रूर जाइएगा। अगर कोई भी नोटिस का रिप्लाई करने में आप डिले कर देते हैं तो वो एक्स पार्टी मान लिया जाता है। एक्स पार्टी का मतलब कि आप इनकम टैक्स की मर्जी है, वो जो चाहे वो आपके इनकम को कंसिडर करके आपके ऊपर टैक्स चार्ज कर सकता है। तो जब भी आपके पास कोई भी नोटिस आए तुरंत लेके जाइए, उसको डिले बिल्कुल भी मत कीजिए, एक्स पार्टी होने से ज़रूर बचिए। मुझे बताना आपको इन्फॉर्मेशन कैसी लगी। I will catch you next video. Until then, like this video, share this video and subscribe this channel. Goodbye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।